Hello guys, welcome to the channel. आज हम बात करेंगे royal Enfield B S six standard three fifty में क्या क्या लोगों को प्रॉब्लम फेस करने को मिल रही है, जो हमारी बी एस थ्री में भी थी, बी एस फोर में भी थी और बी एस सिक्स के अंदर भी सेम प्रॉब्लम अभी तक बनी हुई है और वो बहुत ज़्यादा दिक्कत दे रही है लोगों को। कि जैसा कि सबसे पहली बात करेंगे हम, इसके अंदर जो है फ्यूल मीटर हमारा B S six standard three fifty तक अभी तक नहीं दिया है, केवल और केवल वार्निंग इसके अंदर दी गई है। वार्निंग से आपको पता है कि ये भी बहुत माल फंक्शनिंग कर रही है। वार्निंग कई बार फॉल्स वार्निंग इसके अंदर आती है, तो वार्निंग अगर आपकी फॉल्स आ रही है तो अभी आपको पता है कि जो बी एस सिक्स के अंदर मोटर होती है फ्यूल इंजेक्शन के लिए, अगर आपके बुलेट के अंदर कम पेट्रोल होगा तो आपकी जो मोटर है वो ख़राब हो सकती है और वो जो है आठ से नौ हज़ार रुपये के अप्रोक्सीमेट प्राइसिंग में इसके अंदर आएगी। तो ये एक बहुत बड़ा डिसएडवांटेज है कि हमें एक फ्यूल मीटर भी नहीं है। तो पहले हमारा क्या था, रिजर्व लग जाता था, हमें पता चल जाता था हमारा जो पेट्रोल है वो कम रह गया है। अब क्या है, केवल वो ए बी एस और उसके साथ जो इग्निशन के साथ फ्यूल की जो इंडिकेशन वाली लाइट थी केवल वो जलेगी, वो भी कई बार फॉल्स इंडिकेशन देती है, जिससे हमें हमारा जो करेक्ट इसके अंदर कितना पेट्रोल है हमें पता नहीं चलता है। तो ये कि ये लगा कि बहुत बड़ी प्रॉब्लम है कि बी एस सिक्स डेढ़ लाख रुपए की बाइक है, कम से कम ये एक छोटी सी चीज़ तो देनी चाहिए royal enfield को फ्यूल गेज के लिए। दूस-, दूसरे डिसएडवांटेज की बात करेंगे तो जो इसकी चेन स्प्रोकेट की प्रॉब्लम है, जो चेन स्प्रोकेट है बहुत ज़्यादा बार बार जल्दी जल्दी इसकी जो है ख़राब होने की ज़्यादा शिकायतें आती हैं, इसमें बार बार साफ़ करते हैं, तो इसकी भी क्वालिटी हमें अच्छा देना चाहिए royal enfield की तरह, जो कम से कम दस से पंद्रह हज़ार किलोमीटर कम से कम चले तरफ से। इसके बाद बात करेंगे इसके अंदर एक यहाँ पे पेट्रोल के टैंक के अंदर जो है पानी जाने की समस्या बहुत ज़्यादा इसके अंदर जो बुलेट में आती है, जिसकी वजह से मिसिंग का प्रॉब्लम है देखने को मिलता है। तो इसका भी royal enfield को कुछ ना कुछ सॉल्यूशन ज़रूर निकालना चाहिए। इसकी बात है जो इसके टायर का विड्थ है, पीछे वाला टायर का विड्थ इसका बहुत ही कम है। आप क्लासिक का देखेंगे, क्लासिक का टायर विड्थ और इसका टायर विड्थ बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, इसका कम है और क्लासिक का ज़्यादा है। तो standard 350 में भी अगर थोड़ा अच्छा टायर का विड्थ दे तो इसका कंट्रोलिंग बहुत अच्छा हो जाएगा, क्योंकि इसमें सिंगल चैनल एबीएस इसके अंदर दिया गया है। क्लासिक के अंदर बहुत सारे वेरिएंट्स हैं, उसमें सिंगल चैनल भी है, ड्यूअल चैनल भी है। ड्यूअल चैनल के साथ अच्छा यानी कि जो ब्रेकिंग सिस्टम है वो अच्छा हो जाता है। तो वो पीछे वाला टायर भी थोड़ा ब्रॉड दे देता तो royal enfield यानी कि बी एस सिक्स मॉडल के अंदर एक्सपेक्टेशन थी कि ब्रॉड टायर देंगे, लेकिन ब्रॉड टायर नहीं आया इसके अंदर। तो चलो कोई बात नहीं, ये भी इतना बड़ा इशू नहीं है। इसके बाद क्या है बात करेंगे इसका जो वाइब्रेशन है, वैसे मेरी तरफ से इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं, क्योंकि मैं 50 से 60 किलोमीटर की स्पीड से ही बुलेट राइड करता हूँ और यही मज़ा है बुलेट को राइड करने का, जो 50 से 60 किलोमीटर की एवरेज से बाइक चलाता है वही मज़ा है। लेकिन वही आप जैसे ही 60 से ऊपर एवरेज यानी कि स्पीड से चलाओगे तो इसके अंदर वाइब्रेशंस का इशू बहुत ज़्यादा है, यानी कि आप 60 से ऊपर वाइब्रे चलाओगे तो हैंडल बहुत ज़्यादा वाइब्रेट करने लग जाएगा। हाईवे के ऊपर हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है 60 से ऊपर चलाने की, क्योंकि वो लंबा रूट हमें तय करना होता है। छोटे मोटे के लिए तो ठीक है, शहर में हमें थोड़ा बहुत जाना होता है, 40-50 किलोमीटर पर आवर की एवरेज से चलते हैं, तो एक वाइब्रेशन का इशू भी इसके अंदर है। इसके बाद बात करेंगे, इसके अंदर एक और है, सेल्फ नहीं दी है यार। सेल्फ मेरे लिए कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि मैं किक चलाने का शौकीन हूँ। कुछ लोगों को लगेगा कि सेल्फ इसके अंदर होना चाहिए, क्योंकि डेढ़ लाख रुपए की बाइक है, इतना तो कम से कम होना ही चाहिए। तो ये थे मेन मेन क्या क्या कमियां मुझे लगी royal enfield स्टैंडर्ड 350 के बारे में। आपको क्या लगा ज़रूर बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा अब अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब करिएगा चैनल को। वीडियो को पूरा देखने के लिए thank you, धन्यवाद, बाय बाय।